Hello, welcome to expert of gold jewellery YouTube channel. और आज के इस वीडियो में आपको अंगूठियों के डिज़ाइन दिखाने वाला हूँ। काफ़ी अच्छी अच्छी डिज़ाइनें हैं, साथ में उनकी कीमत बताने वाला हूँ। और उससे भी ज़रूरी बात यह है कि आपने अब कभी सोने की ज्वेलरी ख़रीदी है या ख़रीदने वाले हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी काम का हो सकता है। आपको ज्वेलरी ख़रीदते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए मैं आपको ये बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप इस अंगूठी की डिज़ाइन देख रहे होंगे, डिज़ाइन काफ़ी अच्छी लग रही होगी आपको। और इस तरह की अंगूठी आप ऑर्डर से किसी भी ज्वेलर से इस डिज़ाइन को दिखा के बनवा सकते हैं। और आपको ये डिज़ाइन लगभग पाँच छः ग्राम के वेट में अवेलेबल हो जाता है। और छः ग्राम के प्राइस की बात करूँ तो अभी का सोने का भाव जो है तिरपन हज़ार पाँच सौ रुपये का है। इस हिसाब से ये अंगूठी का प्राइस लगभग बत्तीस हज़ार रुपये का सोना हो जाता है। और हज़ार पाँच सौ रुपये तक की लेबर चार्ज जो है ज्वेलर्स चार्ज करते हैं, यानी बत्तीस से तैंतीस हज़ार यानी कि तीस हज़ार तक के प्राइस में भी आपको ये डिज़ाइन अवेलेबल हो जाएगी। कोई भी ज्वेलर्स आप डिज़ाइन दिखाकर आप बनवा सकते हैं। और ये किस कंपनी का लोगो है अगर आप जानते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए। और सेकंड अंगूठी का डिज़ाइन मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये डिज़ाइन ढाई ग्राम के वेट में है। और अगर इसके प्राइस की बात करूँ तो साढ़े तेरह हज़ार रुपये और प्लस मेकिंग चार्ज लगाकर लगभग तेरह चौदह हज़ार रुपये तक की प्राइस में आपको ये अवेलेबल हो जाएगी। डिज़ाइन दिखाकर भी बनवा सकते हैं। और बात आती है मेकिंग चार्जेस की, तो आप जानते ही होंगे कि कोई भी ज्वेलर्स मेकिंग चार्जेस या किसी अन्य तरीके से बोल के कुछ एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं आपको। तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि वो सबसे पहले आपको पूछना चाहिए कि वो चार्जेस किस हिसाब से ले रहे हों। आगे आपने ये डिज़ाइन देखी है, ये लगभग आपको तीन ग्राम के वेट में यानी कि सोलह सत्रह हज़ार रुपये तक के प्राइस में मिल जाती है। और ये डिज़ाइन आपको साढ़े तीन या चार ग्राम के वेट में अवेलेबल हो जाएगी। काफ़ी अच्छी डिज़ाइन है। और आपको लगभग इसकी प्राइस की बात करूँ तो उन्नीस हज़ार, साढ़े अठारह या उन्नीस हज़ार रुपये तक के प्राइस में आपको इस तरह की रिंग मिल जाती हैं। और अगर ये जो रिंग डिज़ाइन दिखा रहा हूँ आप इनको भारी भी बनवा सकते हैं, क्योंकि डेली यूज़ में पहनने के लिए एक कम से कम चार से पाँच ग्राम तक की अंगूठी होनी चाहिए। और इसके अलावा ज्वेलरी ख़रीदते वक्त आपको देखना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आप बाईस कैरेट की ही ज्वेलरी लें, क्योंकि वहाँ आपको रीसेल करने में भी आसानी होती है।